हेलो फ्रेंड, मैं rekha sharma channel lifewithrekhasharma में आप सबका स्वागत करती हूँ। होप आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छा वाला टाइम स्पेंड कर रहे होंगे। दोस्तों दोस्तों आपको याद होगा तो पिछली वीडियो में मैंने कंफर्ट के बारे में बताया था। देखिए मैं यहाँ वॉशरूम में उसका स्प्रे कर रही हूँ जिससे खुशबू ही खुशबू हो जाए। और देखिए यहाँ मैं सिंक में स्प्रे कर रही हूँ। सिंक में कितनी बदबू आती है कई बार, तो फिर देखिए इसका स्प्रे कर दीजिए और खुशबू ही खुशबू हो जाएगी। फ्रेंड्स, आप इसका स्प्रे रूम्स में करो तो सफाई ना कीजिए वहाँ की, पहले आप स्प्रे कर लीजिए फिर आप उसकी सफाई कीजिए। जैसे आप पोछा लगाइए, झाड़ू आप लगा सकते हैं पर पोछा आफ्टर स्प्रे के बाद ही कीजिए, नहीं तो इसका छिड़काव से चिपचिपापन हो जाता है। इससे आपका फर्श भी साफ़ हो जाएगा और खुशबू भी आ जाएगी। और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो इसका एक ढक्कन आपने अपने पोछे की बाल्टी में डाल लेना है, इससे आपका पूरा घर महकेगा और खुशबू खुशबू आ जाएगी फ्रेंड्स। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे निकाला हुआ है मैंने घी और देखिए पूरा कंटेनर भरा हुआ है घी से। मैंने आपको पिछली वीडियो में, अगर आपने मेरी देखी होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा घी कैसे निकालें, मलाई कैसे निकालें, तो वो आप मेरी पिछली वीडियो को देखिए। और देखिए पूरी डोलची भर गई घी से। ये ज़्यादा से ज़्यादा चार दिन की मलाई है। तो आप अगर इस तरह से घी निकालेंगे तो आपका भी घी ऐसा अच्छा निकलेगा। और देखिए मिलावट से अपने बच्चों को बचाइए और घर के बने घी से एक तो खुशबू बहुत अच्छी होती है घर के बने घी में। खुशबू के साथ साथ सेहत का ख्याल रखिए अपने परिवार का। कितना ट्रांसपेरेंट घी लग रहा है, कितना प्यारा घी लग रहा है ना फ्रेंड्स। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं गूंद रही हूँ आटे को। और आटे को आपने 10-15 मिनट लगा के अच्छी तरह मुक्कियाँ मार मार के गूंदना है, तो आपका आटा इतना सॉफ्ट हो जाएगा, इतना मुलायम हो जाएगा। और ये जब आप इसकी रोटियाँ बना के खाओगे ना तो आपको वो आसानी से पच जाएगी। तभी तो कहते हैं कि जब भी हम आटा गूंदे तो उसको अच्छी तरह मुक्कियाँ मार मार के गूंदना चाहिए। इससे ये आराम से हमारे को पचने के लिए सही रहेगा, हमारे को ये अच्छी तरह डाइजेस्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। अच्छी रोटियाँ बनने का राज यही होता है कि आटा अच्छी तरह गूंदा हो उसमें लम्स ना हो, कुछ ना हो, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। और इसमें हम जितनी मुक्कियाँ मारेंगे और अपना पूरा ज़ोर लगा लेंगे, उतना ही आटा अच्छा बनेगा। तो देखिए यहाँ पर तैयार हो गया आटा और कितना सॉफ्ट है। अब देखिए इसमें फूली फूली रोटियाँ बनेंगी और फूली फूली स्वादिष्ट रोटियाँ। तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह आटा गूंदिए और आपका, आपकी फूली फूली रोटियाँ बनेंगी। और देखिए यहाँ पर मैं बना रही हूँ रोटी और देखिए कितनी फूल गई, पूरी अच्छी तरह फूल गई ना। वही आटे से मैंने फटाफट रोटी बना दी और देखो कितनी सॉफ्ट रोटी बन गई है। तो यही है, जब भी आपकी रोटी तभी आपकी सॉफ्ट बनेगी जब आप उसको आटे को अच्छी तरह गूंदोगे। देखिए कितनी अच्छी सॉफ्ट रोटी बन गई ना फ्रेंड्स। और फ्रेंड, इन सब टिप्स के बाद मैं ये वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएँ। और इसी के साथ मैं करती हूँ bye bye friends and take care.